हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको DEVELOPMENTAL BIOLOGY का जो सेल माइग्रेशंस होता है after the blastula gastrula formation करने के टाइम में सेल मूवमेंट करता है एक पार्ट से दूसरे टाइप में, या एक सीट मूवमेंट करता है, या इंडिविजुअल सेल भी मूवमेंट कर सकता है छूट छूट के, ठीक है। तो ये इवेंट्स क्या है और TYPES_OF_CELL_MOVEMENTS क्या होता है और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। आपको पता होगा कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन जब जाइगोट फॉर्म हो जाता है उसके बाद आपका ब्लास्टुला फॉर्म करता है, ब्लास्टुला फॉर्म होने के बाद गैस्ट्रुला फॉर्म करता है। तो ब्लास्टुला के बाद गैस्ट्रुलेशन फेज होता है तो सेल का बहुत सारे मूवमेंट्स होता है, एक जगह से दूसरे जगह जाना, दूसरे जगह से इधर से इधर आना, सेल का एपिथेलियल सीटे मूवमेंट करना, तो ये सब बहुत सारे इवेंट्स होता है ड्यूरिंग डेवलपमेंटल प्रोसेस। तो ये बहुत तरह का होता है, एक तरह का नहीं होता है, डिफरेंट डिफरेंट तरह का होता है और डिफरेंट डिफरेंट सेल्स में और मूवमेंट भी ऑर्गेनिज्म के टाइप के अनुसार चेंज होते रहते हैं। अगर ये नहीं होता तो ऑर्गेनिज्म डिफरेंट नहीं होगा, बहुत सारे मूवमेंट जरूर होता है, क्योंकि हो सकता है लीवर दूसरे पार्ट में है तो एक सेल लीवर नीचे तरफ मूवमेंट करके गया तो वहाँ पर लीवर फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। तो ये अलग-अलग चीज़ होता है, बहुत सारे फैक्टर्स काम करता है। तो मैं जो बेसिक काम है जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है उसके बारे में बात करेंगे। तो गैस्ट्रुलेशन जब सेल मूवमेंट करता है, जब एपिथेलियल सीड या कोई एक सीड मूवमेंट करना शुरू करता है, तो वो कैसे मूवमेंट कर रहा है, अंदर से बाहर आ रहा है या बाहर से अंदर तरफ जा रहा है या सिंगल सेल मूवमेंट कर रहा है, उसके ऊपर बेस करके variety type of cell movement को नाम दिया गया है। वो नाम क्या क्या है उसके ऊपर बात करेंगे और कौन कौन सा ऑर्गेनिज्म में ये पाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहला जो मूवमेंट आपको दिख रहा है इन्वेजिनेशन। इन्वेजिनेशन क्या होता है, देखिए सिंपली आपको डायग्राम भी दिख रहा है कि अगर कोई infolding of sheet, infolding of sheet of epithelial cells, मतलब कोई भी अगर गोल तरफ बॉल की तरह है और एक सीट को अगर उंगली देकर आप अंदर कर रहे हैं तो देखिए सेल का मूवमेंट ऐसे हो रहा है, तो एक सीट ऊपर तरफ जा रहा है अंदर से, तो ये जो होता है इसको इन्वेजिनेशन बोला जाता है। तो ये सी अर्चिन में पाया जाता है। सी अर्चिन मतलब किसको बोला जाता है कि जो एकाइनोइड, एकाइनोइडिया सब फाइलम रहता है, या according to classification of different scientist ये अलग-अलग हो सकता है, सब फाइलम, फाइलम, क्लास कुछ भी हो सकता है। तो एकाइनोडाई में, एकाइनोडिया जो होता है उसका जो सी अर्चिन का एंडोडर्म लेयर होता है वहाँ पर इस टाइप का मूवमेंट पाया जाता है। तो इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है कि इन्वेजिनेशन जो होता है वो कौन सा ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। उसके बाद है involution. involution क्या होता है, देखिए डायग्राम से आपको थोड़ा पता चलेगा तो आपको समझने में थोड़ा इजी होगा। यहाँ पर बोला गया है inward movement of an expanding outer layer, मतलब आउटर लेयर में जो सा लेयर है वो अंदर तरफ जाना शुरू करता है। आपको डायग्राम में देख के भी समझ आएगा कि जो आउटर लेयर है वो अंदर तरफ जाना शुरू कर रहा है। देखिए इसलिए बोला है कि inward movement of an expanding outer layer so that it can spread over the internal surface of the remaining external cells. जो सेल्स ऑलरेडी है उसके ऊपर बाहर से सेल अंदर तरफ जा रहा है, तो इसको बोलता है involution. ये कहाँ पाया जाता है, एम्फीबिया का मेसोडर्म में पाया जाता है। तो ये क्वेश्चन पूछेगा कि हो सकता है आपको पूछ सके involution क्या होता है, या पूछ सके कि एम्फीबिया में किस टाइप का सेल मूवमेंट या Morphogenetic movement पाया जाता है।
उसके बाद देखिए ingression. ingression में क्या होता है इवेंट एक्चुअली कि अगर सेल्स है तो सेल जो है इंडिविजुअली माइग्रेट करेगा, मतलब सीट की तरह नहीं, एपिथेलियल सीट की तरह मूवमेंट नहीं करेगा। यहाँ पर क्या होगा, migration of individual cells from cell surface into the embryo interior, मतलब एम्ब्रायो के अंदर जो सेल्स है इंडिविजुअल सेल्स माइग्रेट करने शुरू करेगा। वो दिखा रहा है ऊपर तरफ, हो सकता है नीचे तरफ भी मूवमेंट करे। तो इंडिविजुअल सेल्स अगर एम्ब्रायो के अंदर मूवमेंट कर रहा है तो उसको हम लोग ingression बोलेंगे। और बोला गया है individual cells become mesenchymal, separate from one another and migrate to independently, मतलब अकेले अकेले मूव करेगा, किसी का जरूरत यहाँ पर नहीं है, किसी को लेके जाने का जरूरत नहीं है, अकेले मूव कर सकता है। ये कहाँ पाया जाता है, सी अर्चिन में पाया जाता है, एकाइनोइडिया, मेसोडर्म एंड ड्रोसोफिला का न्यूरोब्लास्ट जो सेल होता है वहां पर इस टाइप का सेल मूवमेंट पाया जाता है। उसके बाद कौन सा है, देखिए डेल अमाइनेशन। ये क्या होता है, ये होता है कि splitting of one cellular sheet into two more and less parallel sheet, मतलब एक लेयर ऑलरेडी है उसको स्प्लिट कर दिया गया, मतलब तोड़ के एक डिफरेंट सीट बनाया गया है सेल के थ्रू, और वो सेल टू और मोर हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। While on the cellular basis is resemble ingression, अगर सेलुलर लेवल में आप देखिएगा तो ingression के तरह ही दिखता है थोड़ा। तो the result is the formation of new additional epithelial sheet. यहाँ पर क्या होता है कि एक नया सीट बन जाता है एपिथेलियल का। तो ये यहाँ कहाँ पर यूज किया होता है कि देखिए डेवलपमेंटल प्रोसेस होता है ना जब, तो बहुत सारा का मूवमेंट हेल्प करता है डेवलपमेंट प्रोसेस को आगे लेके जाने के लिए। तो ये hypoblast formation in birds and mammals, अगर आपको चिक डेवलपमेंट पता है, अगर नहीं पता है उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाएंगे। तो चिक डेवलपमेंट जब होता है तो एक हाइपोब्लास्ट लेयर बनता है, तो हाइपोब्लास्ट लेयर में जो मूवमेंट होता है वो डेल अमाइनेशन में होता है, उसके थ्रू ही होता है, वो प्रोसेस के थ्रू ही। तो ये बर्ड्स में और मैमल्स में पाया जाता है, इसलिए इसका भी एग्जाम्पल आपको पूछ सकता है एग्जाम के दौरान। आपको सिंपल ये जो आपका देखना ना यहाँ पर लिखा है स्प्लिटिंग ऑफ सेलुलर, ऐसे कुछ हम पूछेगा कि splitting of cellular is found which type of cell movement, तो ऐसे करके चार ऑप्शन दिया जाएगा और आपको कन्फ्यूजन किया जाएगा। अगर आपको पता होगा तो आप आंसर कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद है epiboly. epiboly क्या होता है कि मूवमेंट ऑफ एपिथेलियल सेल्स, मतलब एपिथेलियल जो सेल है उसका मूवमेंट होगा। क्या बोला है कि movement of the epithelial cells usually ectodermal cells होता है, spreading as a unit, unit की तरह स्प्रेड करेगा ये रेदर देन इंडिविजुअली। मतलब ingression में आपका इंडिविजुअली होता है, लेकिन epiboly में आपका इंडिविजुअली नहीं होता है। क्या होता है कि एज ए यूनिट होता है epithelial sheet to enclose the deeper layer of the embryo. तो क्या करता है, एनक्लोज मतलब इसको कवर करता है deep layer of the cells को, सीट को, जो भी हो। And can occur by cells dividing and by the cell changing their shape. कैसे होता है ये थोड़ा डिफरेंट है, देखिए ऐसे नहीं कि सेल मूवमेंट करा, ये डिवाइड के थ्रू होता है और अपना सेल जो डिवाइड होकर बनता है वो अपना शेप चेंज कर देता है। शेप मतलब अपना जो ऊपर का सरफेस होता है वो थोड़ा चेंज कर करके उसको सरफेस को कवर करता है। तो ये इसलिए पूछा गया है, बोला गया है यहाँ पर enclose the deeper layer of the embryo and can occur by the cell dividing and by cells changing their shape और by several layer of cells intercalating into the fewer layer of an all three mechanism are used. ठीक है, तो ये कहाँ पाया जाता है epiboly, एक्टोडर्मल फॉर्मेशन। एक्टोडर्म जब फॉर्मेशन होता है सी अर्चिन में, ट्यूनिकेट्स में एंड एम्फीबिया में, तो ये टाइप का आपका सेल मूवमेंट देख, देखा जाता है। तो ये है आपका जितना भी सेल मूवमेंट होता है। तो यहाँ से देखिए दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है और बहुत सारे क्वेश्चन आता भी है। अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का, आप बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का, व कोई भी Msc entrance एग्जामिनेशन आप अगर भरे भरे हैं और उसका अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर चेक कर रहे हैं या सॉल्व कर रहे हैं तो आपको पता चलेगा कि इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इस टाइप का क्वेश्चन के लिए आप ये नोट्स पढ़ सकते हैं, इनफ है आई थिंक इस टॉपिक के लिए। तो मैं जितना भी मटेरियल दे रहा हूँ वो इस टॉपिक के लिए इनफ हो जाएगा, क्योंकि मैं सब स्टडी करके आपको मटेरियल बना के दे रहा हूँ। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। और मेरे चैनल में अगर नया है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि नहीं कीजिएगा तो आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन जाएगा नहीं। और अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों से शेयर कीजिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को ये पता चलेगा कि इस टाइप का वीडियो भी आता है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।